नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पर। मैं आपका दोस्त सुधीर कुमार शास्त्री। मित्रों, गुरु की महिमा का वर्णन शब्दों में नहीं किया जा सकता है। गुरु परंपरा प्राचीन काल से चली आ रही है। गुरुओं ने ही आध्यात्मिक ज्ञान और भौतिक ज्ञान देकर इस लोक और परलोक दोनों को सुधार दिया है। कहते हैं, गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलहारी गुरु आपने गोविंद दिया बताए। तो मित्रों, आज हम अपने YouTube channel पर 10 महान गुरुओं के बारे में चर्चा करेंगे। तो स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। जिन मित्रों ने अभी तक हमारा YouTube channel subscribe नहीं किया है, वह रेड बटन पर जाकर के हमारा YouTube channel जरूर सब्सक्राइब कर लें एवं बेल आइकन को जरूर दबा दें, जिससे कोई भी वीडियो अपलोड करते समय सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्राचीन काल के सबसे महान गुरुओं के बारे में, जिनमें सबसे पहला नाम महर्षि वेदव्यास जी का है। आषाढ़ पूर्णिमा के दिन ही महर्षि वेदव्यास जी का जन्म हुआ था। यही कारण है कि इस दिन को महर्षि वेदव्यास जी को समर्पित करते हुए वास्तविक व्यास जयंती या गुरु पूर्णिमा के रूप में सनातन धर्मी पूरी आस्था के साथ मनाते हैं। प्राचीन भारतीय ग्रंथों के अनुसार महर्षि वेदव्यास स्वयं भगवान विष्णु के ही अवतार थे। महर्षि का पूरा नाम कृष्ण द्वैपायन व्यास था। इनके पिता का नाम महर्षि पाराशर तथा माता का नाम सत्यवती था। महर्षि वेदव्यास ने ही अठारह पुराणों और दुनिया के सबसे बड़े महाकाव्य महाभारत की रचना की थी। महर्षि के शिष्यों में ऋषि जैमिनी, वैशंपायन, मुनि सुमंतु, रोमहर्षण आदि शामिल थे। नंबर दो, महर्षि वाल्मीकि। महर्षि वाल्मीकि को आदि कवि कहा गया है। भारत के प्राचीन काव्य रामायण की रचना महर्षि वाल्मीकि ने की थी। मान्यता है कि वाल्मीकि पूर्व जन्म में रत्नाकर नाम के खूंखार डाकू थे, जिन्हें देवर्षि नारद ने सत्कर्मों की सीख दी। डाकू रत्नाकर से साधक बने और अगले जन्म में वरुण देव के पुत्र के रूप में जन्मे। वाल्मीकि ने कठोर तप किया तथा महर्षि के पद पर सुशोभित हुए। महर्षि वाल्मीकि विभिन्न अस्त्र शस्त्रों के आविष्कारक माने जाते हैं। इनके शिष्यों में अयोध्या के राजा श्री राम और सीता के पुत्र लव तथा कुश का नाम सबसे ऊपर लिया जाता है। इनकी शिक्षा और दीक्षा का ही नतीजा रहा कि श्री राम के दोनों कुमारों ने अस्त्र शस्त्र संचालन की ऐसी विद्या प्राप्त कर ली थी, जिससे उन्होंने एक युद्ध में न सिर्फ महाबली हनुमान को बंधक बना लिया था, बल्कि अयोध्या की सारी सेना भी इन दोनों कुमारों के सामने बौनी साबित हुई थी। नंबर तीन, परशुराम। परशुराम जी को भगवान का रूप माना जाता है और परशुराम जी की गणना भारत के महान योद्धा और गुरुओं में होती है। परशुराम भगवान विष्णु के अंश अवतार थे। इनके पिता का नाम ऋषि जमदग्नि तथा माता का नाम रेणुका था। परशुराम के शिष्यों में भीष्म, द्रोणाचार्य व कर्ण जैसे महान विद्वान और सूरवीरों का नाम लिया जाता है। एक पौराणिक कथा के अनुसार कर्ण ने खुद को सूत पुत्र बताकर परशुराम से अस्त्र शस्त्र की शिक्षा ली, लेकिन उसके क्षत्रिय होने की जानकारी मिलते ही परशुराम ने उसे साप दिया कि जब कर्ण को अपनी विद्या की सबसे ज्यादा जरूरत पड़ेगी, उस वक्त ये विद्या उसका साथ छोड़ देंगी। नंबर चार, गुरु द्रोणाचार्य। महाभारत के अनुसार गुरु द्रोण का जन्म एक द्रोणी यानी पात्र में हुआ था। इनके पिता महर्षि भारद्वाज थे। गुरु द्रोण देवगुरु बृहस्पति के अंश अवतार थे। दुर्योधन, दुशासन, अर्जुन, भीम, युधिष्ठिर आदि इनके प्रमुख शिष्यों में शामिल थे।
अर्जुन को ही गुरु द्रोण ने दुनिया का सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर होने का वरदान भी दिया था। कहते हैं कि इसी वरदान की रक्षा के लिए द्रोण ने श्रेष्ठ धनुर्धर एकलव्य से उसका अंगूठा गुरु दक्षिणा में मांग लिया था। नंबर पांच, महर्षि विश्वामित्र। विश्वामित्र जन्म से क्षत्रिय थे, लेकिन घोर तप के कारण ही स्वयं भगवान ब्रह्मा ने उन्हें ब्रह्मऋषि की उपाधि से सुशोभित किया। त्रेता युग में ब्रह्म ऋषि विश्वामित्र ने कुछ काल के लिए ही सही, लेकिन अयोध्या के राजकुमार श्री राम और उनके भाई लक्ष्मण को अपने साथ रखा और उन्हें कई गूढ़ विद्याओं से परिचित कराया। महर्षि विश्वामित्र ने श्री राम और लक्ष्मण को कई अस्त्र शस्त्रों का ज्ञान दिया तथा अपने द्वारा अनुसंधान किए गए दिव्यास्त्रों को भी दोनों भाइयों को प्रदान किया। एक क्षत्रिय राजा से ऋषि बने विश्वामित्र महान भृगु ऋषि के वंशज थे। यह भी कहा जाता है कि ऋषि विश्वामित्र ने एक बार देवताओं से रुष्ट होकर अपनी अलग सृष्टि की रचना शुरू कर दी थी। नंबर छह, गुरु सांदीपनि। महर्षि सांदीपनि भगवान श्री कृष्ण के गुरु थे। श्री कृष्ण व बलराम इनसे शिक्षा प्राप्त करने मथुरा से उज्जैनी, वर्तमान उज्जैन आए थे। महर्षि सांदीपनि ने ही भगवान श्री कृष्ण को चौसठ कलाओं की शिक्षा दी थी। भगवान श्री कृष्ण ने ये कलाएं मात्र चौसठ दिन में ही सीख ली थी। मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में आज भी गुरु सांदीपनि का आश्रम स्थित है। गुरु सांदीपनि के गुरुकुल में कई महान राजाओं के पुत्र पढ़ते थे। श्री कृष्ण ने 18 वर्ष की आयु में उज्जैनी आश्रम में रहकर शिक्षा ग्रहण किया था। इससे यह बात तो साबित होती है कि भगवान विष्णु के पूर्ण अवतार कहे जाने वाले श्री कृष्ण को भी गुरु की आवश्यकता पड़ी, जिन्होंने उन्हें विश्व के कई गूढ़ ज्ञानों से परिचित कराया। सांदीपनि ऋषि को गुरु दक्षिणा देने के लिए भगवान श्री कृष्ण ने यमपुर की यात्रा की और वहां से सांदीपनि के पुत्र को वापस धरती पर ले आए। नंबर सात, देवगुरु बृहस्पति। महाभारत के आदि पर्व के अनुसार बृहस्पति महर्षि अंगिरा के पुत्र थे। देवगुरु बृहस्पति रक्षोग्र मंत्रों का प्रयोग कर देवताओं का पोषण एवं रक्षण करते थे तथा दैत्यों से देवताओं की रक्षा करते थे। नंबर आठ, दैत्य गुरु शुक्राचार्य। दैत्यों के गुरु शुक्राचार्य का वास्तविक नाम शुक्र उष्णस है। शुक्राचार्य हिरण्यकश्यप की पुत्री दिव्या के पुत्र थे। भगवान शिव ने ही इन्हें मृत संजीवनी विद्या का ज्ञान दिया था, जिसके बल पर यह मृत दैत्यों को पुनः जीवित कर सकते थे। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि गुरु शुक्राचार्य के शिष्यों में जहां सर्वाधिक संख्या दैत्यों की होती थी, वहीं इन्होंने गुरु धर्म का पालन करते हुए देवपुत्रों को भी शिक्षाएं प्रदान की। खुद देवगुरु बृहस्पति के पुत्र कच ने भी शुक्राचार्य से ही शिक्षा दीक्षा ग्रहण की थी। साथ ही भयानक दैत्यों से अपने देवपुत्र शिष्य की रक्षा भी की थी। नंबर नौ, गुरु वशिष्ठ। गुरु वशिष्ठ सूर्यवंश के कुल गुरु थे। इन्हीं के परामर्श पर महाराज दशरथ ने पुत्रेष्टि यज्ञ किया था, जिसके फलस्वरूप श्री राम, लक्ष्मण, भरत व शत्रुघ्न का जन्म हुआ। श्री राम सहित चारों भाइयों ने वेद वेदांगों की शिक्षा गुरु वशिष्ठ से ही प्राप्त की थी। वनवास के लौटने के बाद श्री राम का राज्याभिषेक भी इन्हीं के द्वारा हुआ था। गुरु वशिष्ठ ने ही वशिष्ठ पुराण, वशिष्ठ श्राद्ध कल्प, वशिष्ठ शिक्षा आदि ग्रंथों की रचना की थी। गुरु वशिष्ठ की गणना सप्तऋषियों में होती है।
नंबर दस, आदि शंकराचार्य। दक्षिण राज्य के कालडी ग्राम में एक ब्राह्मण परिवार शिवगुरु दंपत्ति के घर आदि शंकराचार्य का जन्म हुआ। जगत गुरु शंकराचार्य ने मात्र सात वर्ष की उम्र में ही वेदों का अध्ययन किया और पारंगता हासिल की। छोटी सी उम्र में इन्होंने अपनी माता से संन्यास लेने की अनुमति प्राप्त की और गुरु की खोज में निकल पड़े। सनातन धर्म में मान्यता है कि आदि शंकराचार्य भगवान शंकर के ही अवतार थे। आदि शंकराचार्य ने ही भारत के चार कोनों पर चार पीठों की स्थापना की। इनमें श्रृंगेरी, कर्नाटक दक्षिण में, द्वारका गुजरात पश्चिम में, पुरी उड़ीसा पूर्व में और ज्योतिर्मठ जोशी मठ उत्तराखंड उत्तर में आज भी मौजूद हैं। आद्य गुरु शंकराचार्य ने मात्र बत्तीस वर्ष की अल्प आयु में ही पवित्र केदारनाथ धाम में इस लोक को त्याग दिया। धन्य है ऐसे महान गुरु जिन्होंने आध्यात्मिक ज्ञान से इस सृष्टि को कृतार्थ किया। हम नमन करते हैं ऐसे महान गुरुओं को। न गुरोरधिकम तत्वम न गुरोरधिकम तपः तत्व ज्ञानात् परम नास्ति तस्मै श्री गुरुवे नमः। ध्यानम मूलम गुरुमूर्ति पूजा मूलम गुरु पद्म मंत्र मूलम गुरु वाक्यम मोक्ष मूलम गुरु कृपा। इन्हीं वाक्यों के साथ सभी मित्रों को नमस्कार। यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।